Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. कैसे हैं आप लोग? I hope खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, हमारी दुआ है कि आप लोग हमेशा खुश रहें, पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करें और हैप्पी रहें। ओके डियर, तो आज का जो टॉपिक है वो नो कांटेक्ट के ऊपर है। नो कांटेक्ट में आज हम ये देखेंगे कि आपके पार्टनर और आपके बीच में जो नो कांटेक्ट हुआ है उसकी वजह क्या है, क्या सिचुएशन है, और ये जानने की पूरी कोशिश करेंगे कि क्या सोच रहे हैं आपके पार्टनर नो कांटेक्ट में। ओके, तो चलिए पूरा फोकस आपको करना है अपने पार्टनर के ऊपर और देखते हैं कि आपके पार्टनर और आपके बीच में जो नो कांटेक्ट हुआ है उसकी वजह कौन था, क्या थी उसकी वजह। तो चलिए जानने की कोशिश करते हैं, देखते हैं कि क्या थी उसकी वजह। तो डियर, यहाँ पर एक कार्ड आया है मेरे पास में, तो वो कार्ड जो है यहाँ पर क्वीन ऑफ सोर्ड्स है। ओके, आपको दिख रहा होगा क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आया है। चलिए और कार्ड्स देखते हैं। Seven of cups, seven of cups है। ओके, फाइव ऑफ कप्स का कार्ड है डियर यहाँ पर। नेक्स्ट कार्ड जो है वो है ten of pentacles. Okay, ten of pentacles. यहाँ पर से कुछ कार्ड्स आए हैं, ये सारे हम ले लेते हैं डियर, देखते हैं क्या है। Okay, three of cups, three of cups की एनर्जी आई है डियर यहाँ पर। ओके, कार्ड्स आपको दिख रहे होंगे। नेक्स्ट कार्ड है यहाँ पर two of swords, seven of pentacles, tower moment. तो डियर यहाँ पर नो कांटेक्ट separation तो दिख रहा है मुझे कि यहाँ पर separation हुआ है, लेकिन यहाँ आपके पार्टनर की एनर्जी को आप देखिए तो आप देख पाएंगे कि आपके पार्टनर जो है कहीं ना कहीं इमोशंस में बहुत बह रहे हैं। और डियर नो कांटेक्ट सिचुएशन तो है, लेकिन यहाँ पर कुछ तो ऐसा होने वाला है जो बहुत ही ऐसा होगा कि पता नहीं, लेकिन फिर भी चलिए मैं बताऊंगी आपको क्या होने वाला है। बॉटम की एनर्जी जो है फोर ऑफ सोर्ड्स है। ओके, ठीक है, तो साइन आपको मैं बता देती हूँ डियर। यहाँ पर है Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius. पता नहीं एरीज क्यों निकला। ओके, नहीं है Aries, Leo, Sagittarius. Taurus, Virgo, Capricorn है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस है। ठीक है डियर, तो बॉटम की एनर्जी से शायद कहीं हो, तो चलिए चेक कर लेते हैं कि बॉटम की एनर्जी से है क्या। ओ है, ठीक है, बॉटम की एनर्जी से है किंग ऑफ वॉन्ड, ठीक है, तो एरीज, लियो, सेजिटेरियस यहाँ से है, इसलिए शायद आ गया था। चलिए अब मैं आपको बताती हूँ डियर कि क्या चल रहा है नो कांटेक्ट में। आप लोगों के बीच में नो कांटेक्ट की जो वजह रही है वो कहीं ना कहीं कोई third party है, ठीक है डियर। क्लियर तरीके से यहाँ पर नो कांटेक्ट सिचुएशन जो दिख रही है, किसी तीसरे पर्सन के कारण आप दोनों का रिश्ता खराब हुआ है, आप दोनों के बीच में सेपरेशन आया है, बहुत ज़्यादा सेपरेशन। काफ़ी लोगों का रिश्ता तो ऐसा लग रहा है नो कांटेक्ट में कि जैसे रिश्ता जो है खत्म सा हो गया है, इस रिश्ते का एंड हो गया है। देखिए ना आप, टावर आया है तो टावर का कार्ड यही बता रहा है कि इस रिश्ते का एंड हो गया है किसी ना किसी तरह से, और इसकी वजह जो है ये third party situation है, ये थर्ड पर्सन है जिसके कारण आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट आए, बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े हुए, बहुत ज़्यादा ऐसी सिचुएशन आ गई कि आप दोनों जो हैं अलग-अलग रास्ते पे चले गए डियर, है ना। आपके पार्टनर जो हैं, अभी मैं बात करूं आपके पार्टनर की, तो उनकी बॉटम की एनर्जी ये दिख रही है, आपके पार्टनर अभी आपको लेके नो कांटेक्ट में बहुत ज़्यादा सोच विचार कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा उनकी फीलिंग्स की बात करी जाए तो अलोन फील कर रहे हैं और डियर इतने अकेले पड़ गए हैं, अकेले बैठे-बैठे सोचते रहते हैं, गमों में पड़े रहते हैं और कहीं ना कहीं वो अपने आप को दोषी मानते रहते हैं कि ये सब कुछ उनके ही कारण हुआ है। और डियर आपके पार्टनर जो है ना बहुत ज़्यादा अपने आप पर ब्लेम कर रहे हैं, अपने आप को कोस रहे हैं, उनको ऐसा लग रहा है कि उनसे गलती हो गई है डियर। और आपके पार्टनर की मैं एक बात बताऊं, आजकल आपको बहुत ज़्यादा स्पाई कर रहे हैं, ठीक है। आपके पार्टनर डियर आप पर नज़र बना के रखे हैं, आपके पार्टनर जो है आपको देख रहे हैं, आप पर उनकी पूरी पूरी नज़र है डियर। क्यों? क्योंकि उनके इमोशंस आप देख रहे हैं, उनके इमोशंस यहाँ पर बहुत हाई हो रहे हैं और डियर वो आपके बिना रह नहीं पा रहे हैं। भले ही आप लोगों के बीच में ये सेपरेशन की वजह third party रही हो या इस third party ने कुछ किया है डियर, यहाँ पर ऐसा कुछ दिख रहा है कि आपके खिलाफ इस third party ने कुछ बोल दिया था शायद, और आपके पार्टनर जो थे उनको इस third party पे इतना गुस्सा आया कि वो बर्दाश्त नहीं कर पाए, पर उस third party से बोल नहीं सकते थे, तो आपके पार्टनर ने आपसे फाइट कर ली, आपसे लड़ झगड़ लिए, आपसे किसी तरह का झगड़ा हुआ है डियर। किसी तरह का झगड़ा तो मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि ऐसा कोई झगड़ा, ऐसी कोई दिक्कत आ गई कि आपके पार्टनर और आपके बीच में नो कांटेक्ट सिचुएशन आ गई है ना। बात तो खराब हुई है डियर, किसी छोटी सी बात को लेके पतंगड़ बना है, वो चीज़ यहाँ पर क्लियर तरीके से दिख रही है कि third party के कारण ही आप दोनों का रिश्ता जो है, ये third party आपकी फ्रेंड हो सकती है, है ना, उसने लगा बुझी कर दी हो, आग लगा के चली गई हो किसी तरह की, है ना, आपके पार्टनर को इन्फ्लुएंस में ले रही थी, किसी ना किसी तरह का कोई तो इन्फ्लुएंस यहाँ पर था इस third party की तरफ से, जहाँ से आपके पार्टनर की जो एनर्जी है वो बहुत ज़्यादा टॉक्सिक हो गई थी, बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो गई थी और ये पार्टनर ने आपके साथ में इतना मिसबिहेव कर दिया। आपको बहुत धक्का लगा कि यार ये दूसरों की बातें सुनकर आपको इस तरह का ब्लेम कर रहा है और डियर आपने उनसे कट आउट कर दिया। कहीं ना कहीं आप यहाँ पर अलग हो गए अपने पार्टनर से और झगड़ा भी हुआ है डियर। आपकी तरफ से भी कोई कमी नहीं रही झगड़ा करने में, आप भी बहुत गुस्सा हो गए थे, पता नहीं आपको किस बात का गुस्सा आया। इस third party ने ऐसी सिचुएशन क्रिएट कर दी थी आपके पार्टनर के सामने कि आपके पार्टनर अचानक से आपको लेके बहुत ज़्यादा नाराज़ हो गए थे, बहुत ज़्यादा। और डियर इनको इस third party ने कुछ तो ऐसा बताया है या फिर पैसे से रिलेटेड इस third party को कुछ चाहा थी आपके पार्टनर से, है ना। और हो सकता है आपके पार्टनर ने इसे पैसे नहीं दिए हैं, रुपए नहीं दिए हैं डियर। तो यहाँ पर ये चीज़ दिख रही है कि इस third party को जो रुपया चाहिए था आपके पार्टनर से, आपके पार्टनर ने नहीं दिया। क्यों? क्योंकि वो आपके साथ में इन्वॉल्व थे, वो आपको लेकर अपने फ्यूचर की प्लानिंग कर रहे थे, वो आपको लेके आगे के बारे में सोच रहे थे। शायद ये third party को बिल्कुल पसंद नहीं आया और डियर इन्होंने आपके पार्टनर को किसी तरह का कंट्रोल करना चाहा, किसी तरह से उनको मैनिपुलेट कर रही थी ये third party. और डियर आपके पार्टनर को आपके बारे में कहीं ना कहीं ऑप्शन वाली बात बोली है। शायद आपके पार्टनर से इस third party ने किसी तरह के कोई पार्टनर का होना आपकी ज़िंदगी में बताया है। आपके पार्टनर ने किसी और के पीछे आपसे बात कही होगी कि आप किसी के साथ में रहते हो, आप किसी के साथ में इन्वॉल्व हो, या आप पर किसी तरह का ब्लेम करा है किसी भी बात को लेके, चाहे वो कैरियर से रिलेटेड हो, जॉब से रिलेटेड हो या किसी बात को छुपाने से रिलेटेड हो सकता है डियर। काफ़ी लोगों की एनर्जी है, तो यहाँ पर कुछ बातें छुपाने के पीछे भी अ, नो कांटेक्ट सिचुएशन आई है डियर। और ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो हैं इस समय उन्होंने इस third party की बात सुन के आप पर नाराज हो गए, आपके साथ में बुरा बिहेव किया। और डियर ये third party क्या चाह रही थी, आपके पार्टनर से कहीं ना कहीं इनको कुछ चाहिए था, जैसे कि इनको रुपए चाहिए थे, कुछ फाइनेंस की ज़रूरत थी और आपके पार्टनर ने नहीं दिया था। तो डियर ये सोच रही थी कि आपके होते आपका पार्टनर जो है वो कभी इनकी हेल्प नहीं करेगा, इसलिए आपको हटा देना ही बेहतर है। लेकिन सच्चाई ज़्यादा देर नहीं छुपती है। आपके पार्टनर जब आप पर स्पाई कर रहे थे, जब आपको देख रहे थे, जब आप पर नज़र बनाए हुए थे, तब उनकी एक नज़र इस third party के ऊपर भी थी और डियर आपके पार्टनर इस third party को भी देख रहे थे कि ये third party ने जो किया है, क्या बताया है, वो पूरी तरह से सही है और अपने ही जाल में फंस गई ये third party. और डियर जब आपके पार्टनर को पता चला, जब आपके पार्टनर को इस third party की हकीकत पता चली, इसके जीवन के कुछ ऑप्शन पता चले कि ये हर किसी के साथ में इसी तरह का बिहेव करती है, इसी तरह की टावर मोमेंट ला देती है, इसी तरह का सेपरेशन ले आती है और सबको अलोन कर देती है। दोनों लोगों के प्यार करने वालों के बीच में दूरियाँ लेके आ जाती है, कहीं ना कहीं झगड़े लगाती है। तो ये सेपरेशन, ये दूरियाँ, ये झगड़े आपके पार्टनर के दिमाग में इस कदर घूमते रहे कि आपके पार्टनर बेचैन हो गए और डियर वो पहुँच गए फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी में, पूरी तरह से दुखी कि उनकी सारी खुशियाँ उन्होंने खुद के खुद हाथों से तितर बितर कर दी है। इस बात को सोचते हुए आपके पार्टनर जो थे बहुत ज़्यादा नज़र रखे थे इस third party पे, लेकिन जैसे ही उनको इस बात का पता चला कि ये third party ने तो झूठ बोला था और डियर उनकी आँखों के सामने तो एक अंधेरा सा छा गया, उनकी ज़िंदगी जैसे पता नहीं कोई खाई के समक्ष खड़े कर दिया उनको किसी ने, इस तरह का उनके सामने मंजर था। और डियर आप यकीन नहीं मानेंगे कि ये पार्टनर जो है ना, इसको बहुत बुरा लगा, बहुत दुखी, इतना दुखी हुआ, इतना सैड, इतना दुखी कि यार इसकी ज़िंदगी में तो टावर आ गया था एक तरह से। और डियर इसको इतना गुस्सा आया third party के लिए, बहुत ज़्यादा गुस्सा आया। और डियर इन्होंने third party को क्या किया मैं बताऊं आपको कि इन्होंने आपके पार्टनर ने third party पर हर्ट हुआ, बहुत गुस्सा आया और डियर आपके पार्टनर ने इस third party पर ऐसा कुछ किया कि उनका दिल कर रहा था कि उनका बस नहीं चला, नहीं तो वो third party को पता नहीं क्या कर देते। उनको बहुत गुस्सा आया था डियर, है ना। और डियर मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि फाइट भी करी है आपके पार्टनर ने इस third party से। शायद इस फाइट ही फाइट में उन्होंने ऐसा कुछ कर दिया कि जो नहीं चाहते थे आपके पार्टनर, आपके पार्टनर नहीं चाहते थे third party पे हाथ उठाना, नहीं चाहते थे वो third party को जलील करना, पर डियर यहाँ पर आपके पार्टनर ने हद पार कर दी। क्यों? क्योंकि उनको ऐसा लगा कि इस third party की वजह से आपको आपके पार्टनर ने खो दिया है। आपके पार्टनर और आपकी लाइफ में ये नो कांटेक्ट लाने वाली जो third party है या third party वाला कोई इंसान है, व्यक्ति है, तो उसको इनको बहुत गुस्सा आया और इन्होंने फाइट भी कर ली। और डियर ना चाहते चाहते इनका हाथ जो है वो कहीं ना कहीं उठ ही गया इस third party के ऊपर। बहुत ज़्यादा शायद ये फ्रेंड था या जो भी था, इसकी चालाकियाँ, इसका जो दिमाग चलता रहता था ना, वो आपके पार्टनर को बहुत बेचैन कर दिया, बहुत ज़्यादा परेशान कर दिया। और आपके पार्टनर को ये एहसास हो गया कि इसकी बातों में आकर आपके पार्टनर ने आपको छोड़ा था, आपके साथ में सेपरेशन किया था, आपके साथ में रिश्ता ख़त्म कर दिया, जो इतना सालों का रिश्ता था, इतना पुराना रिश्ता था, जिस रिश्ते में आप दोनों एक दूसरे के लिए जान देते थे, जिस रिश्ते में आप दोनों एक दूसरे से इतना लव करते थे, प्यार करते थे, लेकिन इस third party के लिए आपके पार्टनर ने आप पर ब्लेम कर दिया, इसके दिल के तो टुकड़े ही टुकड़े हो गए डियर। टावर मोमेंट में घिर गया ये इंसान, आपका पर्सन। और डियर ये यही सोच रहे थे नो कांटेक्ट में कि इस third party ने मेरी ज़िंदगी बर्बाद करी है, अब मैं इसको क्या बोलूं, कैसे क्या बोलूं, इसकी तो आदत ही ऐसी है। और डियर गुस्सा इनसे बर्दाश्त नहीं हुआ और जाने अनजाने इनका हाथ उठ ही गया इस third party पर, है ना। तो यहाँ पर तो इस third party की तो वाट लग गई, आपके पार्टनर ने जब हाथ उठा दिया तो इस third party की कोई वैल्यू नहीं रही। third party के जो इरादे थे वो सब बिखर गए डियर। बहुत कुछ इसको सहन करना पड़ा। एक तो इसकी लाइफ में इज्जत नाम की कोई चीज़ रही नहीं, क्योंकि आपके पार्टनर ने सबके सामने इस third party पे हाथ उठा दिया, है ना। तो डियर नहीं चाह रहे थे आपके पार्टनर ऐसा, लेकिन ये third party जो भी था, है ना, वो इंसान जो था बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट करना, है ना, इन्फ्लुएंस फैलाना, किसी तरह से नेगेटिविटी फैलाना और डियर पैसे रुपए को लेकर बहुत परेशान करना, ब्लैकमेल करना, यही काम करा करता था। तो यहाँ पर अति होने के कारण आपके पार्टनर ने इस डिसीजन को लिया डियर, और ये डिसीजन आपके पार्टनर का स्वयं का था। और डियर इसीलिए तो ये अलोन बैठे हुए थे, इसीलिए तो ये इतना टाइम ले रहे थे आपसे दूर रहने में। काफ़ी लोगों के पार्टनर जो है ना अभी ये third party के बारे में ही सोच रहे हैं, इसलिए ये एक तरह से ब्रेकअप करके बैठे हुए हैं, कहीं कोने में ब्रेकअप करके बैठे हुए हैं। और डियर बिल्कुल इस तरह से बैठे हुए हैं कि ये third party को नहीं छोड़ेंगे, बिल्कुल अलोन, बिल्कुल एकांत में पूरे दिल दिमाग से सोचने की कोशिश की जा रही है कि ये third party जो है इसका क्या किया जाए। और आखिर में आपके पार्टनर क्या सोचते सोचते बहुत सोचा इन्होंने और आखिर में निर्णय देखा आपने कि क्या हुआ, ना चाहते हुए भी इस third party के ऊपर आपके पार्टनर के हाथ जो थे वो उठ ही गए। कहीं ना कहीं आपके पार्टनर इसकी बहुत रिस्पेक्ट करते थे, इसे अपना अच्छा दोस्त मानते थे, इसे फैमिली मेंबर्स मानते थे डियर, पर इसकी गद्दारी के कारण, इसके धोखे के कारण आपके पार्टनर के आंखों पे जो पट्टी बंधी थी वो कहीं ना कहीं हट गई डियर, और आपके पार्टनर को इस third party की सारी हकीकत समझ में आ गई है कि ये तीसरा इंसान ही है जो हम दोनों को मिलने नहीं दे रहा है, ये तीसरा इंसान ही है जो हम लोगों की लाइफ में प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। ठीक है डियर, तो ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है। ये टावर जो आया था ना, उसकी वजह यहाँ पर यही दिख रही है कि आपके पार्टनर को third party ने बहकाया था, उसकी बातों में आकर आपके पार्टनर ने अपनी लाइफ खराब कर ली। हालांकि आपके पार्टनर को ये भी पता चला है कि ये third party जो है खुद ऑप्शनों से घिरी हुई है, खुद इसकी ज़िंदगी में एक से अधिक लोग शामिल हुए और ये ऐसे ही काम करती रहती है मुझे उल्लू बनाने वाले। और डियर आप ही के पार्टनर के साथ साथ दूसरे लोगों को भी ये third party उल्लू बना रही थी और ये बात जानकर आपके पार्टनर को बहुत दुख हुआ कि मेरे पार्टनर को इसने बुरा कैसे बोला, जब ये खुद इतनी आ, बेकार है, जब ये खुद इतनी गंदी है तो मेरे पार्टनर को इसकी हिम्मत कैसे हुई इतना बुरा बोलने की, इसकी हिम्मत कैसे हुई मेरे पार्टनर पे उंगली उठाने की। यहाँ पर इस बात के लिए नाराज हो गए थे आपके पार्टनर और इनकी सहन शक्ति जवाब दे गई थी। इनको बहुत गुस्सा आ गया था, बहुत दुख के कारण, बहुत सोचने के कारण आपके पार्टनर इस third party को सजा दे दिए हैं और इतनी बुरी सजा कि इसको सबके सामने उन्होंने हर्ट कर दिया है। और डियर ये third party पता है आपको अभी बहुत नाराज हो रही है, बहुत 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 नाराज हो रही है आपके पार्टनर के ऊपर। उसका मन कर रहा है कि वो आपके पार्टनर को छोड़े नहीं, क्योंकि उसको फाइट करनी है अभी आपके पार्टनर के साथ में, है ना। किसी तरह का बदला, किसी तरह के फाइट वाली सिचुएशन इस third party के दिमाग में दिख रही है। कार्ड बता रहा है कि यहाँ पर लड़ना चाह रही है, किसी तरह के आंख पे पट्टी बांध के आपके पार्टनर के, और डियर फिर से घुमाना, इधर उधर की बातें करना, है ना। तो एक बदले की भावना यहाँ पर दिख रही है, इस third party की मैनिपुलेट करने वाली भावना दिख रही है। और डियर इस third party जो ये कार्ड है, ये third party जो है, इसकी भावनाएं इस तरह की दिख रही है कि इसको यहाँ पर लड़ाई करनी है, यहाँ पर फाइट करनी है, किसी तरह की सिचुएशन क्रिएट करनी है ताकि माहौल खराब हो सके, ताकि सेपरेशन जो है और ज़्यादा बढ़ सके, है ना डियर। तो ये जो है इंसान, इसकी एनर्जी बिल्कुल भी अच्छी नहीं है डियर। आपके पार्टनर जो है, अभी मैं बात करूं, आपके पार्टनर दुखी हैं। क्यों दुखी हैं? क्योंकि नो कांटेक्ट हो गया है, अकेले बैठे बैठे बहुत बोर हो चुके हैं डियर। उनकी ज़िंदगी आप थे और इन्होंने गलती कर दी किसी third party की बातों में आकर बहक कर, और आपके पार्टनर आपके साथ में एक अच्छी लाइफ देखते हैं, यानी वो चाहते हैं कि हम लोगों के पास में इतना पैसा हो, इतनी अच्छी ज़िंदगी हो कि हम लोग इंजॉय करें। आपके पार्टनर आपको एक लग्जरी लाइफ देना चाहते हैं, कहीं ना कहीं बहुत ब्यूटीफुल सी लाइफ देना चाहते हैं जिसमें आपके पास में हर तरह से हर सुविधा हो, पैसा हो, रुपया हो, हर एक चीज़ हो आपके पास में। और ये पार्टनर जो है आपकी खुशियों को देखते हैं डियर, बस इनसे गलती जो हो गई उसके लिए ये थोड़ा सा आपको स्पाई कर रहे हैं। हालांकि ये चाहते हैं कि आपके साथ में माफ़ी मांग ले किसी तरह से, आपके साथ में ये सेपरेशन वाला मोमेंट जो है वो चला जाए और किसी तरह से इनकी लाइफ में एंजॉयमेंट वाला मोमेंट आ जाए आपके साथ में। तो ये थ्री ऑफ कप्स, हो सकता है कि आप लोग कहीं बाहर गए हों अपने फ्रेंड सर्कल के साथ में और डियर खूब इंजॉय किया हो, तो वो चीज़ भी आपके पार्टनर आपको देख रहे हैं कि आजकल आप बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रहे हो, बहुत ज़्यादा अपनी लाइफ में बिजी रहते हो, मौज मस्ती कर रहे हो, खूब इंजॉय कर रहे हो। और डियर आपके पार्टनर इन सब चीज़ों को देख के आपको बहुत मिस कर रहे हैं, आपके प्यार को मिस कर रहे हैं, आपके लव को मिस कर रहे हैं। पर डियर ये सिर्फ देख ही पा रहे हैं क्योंकि नो कांटेक्ट सिचुएशन है। और डियर आपके पास आना तो चाहते हैं पर अपनी गलतियों को सुधारेंगे, उसके बाद ही ये आपकी ज़िंदगी में शामिल होंगे। ओके डियर, तो यहाँ पर यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो है नो कांटेक्ट में जो वजह थी वो ये third party थी। और डियर इस third party के काले कारनामे आपके पार्टनर के सामने इस तरह से ओपन हो गए क्योंकि अचानक से क्या हुआ, जब इस third party ने आपके पार्टनर के कान भरना शुरू किए ना, तो आपके पार्टनर सोचते गए कि यार मेरा पार्टनर इतना बुरा है और मेरे में आ, मुझे दिखाई नहीं दिया, मुझे कैसे पता नहीं चला कि मेरा पार्टनर जो है इतना बेकार है, क्या ये व्यक्ति वाकई में सही कह रहा है। तब आपके पार्टनर ने दोनों जगह नज़र रखना शुरू कर दी। आपके पार्टनर ने क्या किया, आपकी तरफ भी नज़र रखी और इस third party की तरफ। जब ये दोनों तरफ जासूसी में लग गए ना, देखने लगे, स्पाई करने लगे, तब हकीकत जो है अपने आप ही हकीकत आपके पार्टनर के सामने निकल निकल के आने लगी। और डियर आपके लिए तो ऐसा कुछ नहीं आया। हाँ, हो सकता है कि आपका कोई गुड फ्रेंड हो, उस बारे में बात ज़रूर आपके पार्टनर को पता चली है कि आपकी लाइफ में कोई अच्छा सा फ्रेंड है, आप उससे अपने दिल की हर बात शेयर करते हो, उसके लिए भी आपके पार्टनर ने आपसे फाइट करी है। लेकिन जब इस third party का चिट्ठा सामने आया और डियर इसकी हकीकत सामने आई, तब आपके पार्टनर को इतना गंदा लगा कि आपके पार्टनर बात करते करते ही अपना हाथ पे काबू नहीं रख पाए और डियर यहाँ पर गलत हो गया। इस third party के साथ में कुछ तो प्रॉब्लम क्रिएट हो गई और आपके पार्टनर बेकाबू हो गए डियर। बहुत ज़्यादा ऐसी सिचुएशन आपके पार्टनर की इस third party ने कर दी थी, टावर मोमेंट ले आई थी ये third party, separation पूरी तरह से हो गया था। तो डियर ये है नो कांटेक्ट सिचुएशन में आपके पार्टनर क्या फील कर रहे हैं आपको लेकर और क्या वजह रही है। I hope आप लोगों को रीडिंग अच्छा लगा होगा, कुछ रेजोनेट करा हो डियर तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत thank you. हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।